Hello everyone, welcome again to learn with Ditiman. आज हम करेंगे रणथंभौर के चौहान। तो पढ़ने से पहले थोड़ा सा हम जान लेते हैं कि पृथ्वीराज चौहान जो तृतीय थे, तो तराइन का युद्ध जब हुआ था तो मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच में हुआ था, जिसमें पृथ्वीराज चौहान की हार हुई थी। तो मोहम्मद गौरी क्या करता है कि अपना जो गुलाम होता है कुतुबुद्दीन, इसको अजमेर सौंपकर चला जाता है। तो कुतुबुद्दीन पृथ्वीराज चौहान का जो पुत्र होता है अल्पायु का गोविंदराज, उसको भारी टैक्स देकर वहाँ रहने की अनुमति दे देता है और वह भी वापस दिल्ली चला जाता है। वहीं पर पृथ्वीराज चौहान का जो पुत्र है उसके सामने एक और समस्या थी कि उसका जो चाचा था हरराज चौहान, पृथ्वीराज चौहान का भाई, तो वो गोविंदराज पर आक्रमण करता है और गद्दी हत्या लेता है। तो गोविंदराज जो छोटा था वह भाग कर रणथंभौर चला जाता है। वहीं पर ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में वह चौहान वंश की नींव रखता है। ठीक है, तो यहाँ तक की बात जो है वह आपको समझ में आई होगी। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। रणथंभौर के चौहान स्थापना गोविंदराज चौहान ने की थी ग्यारह सौ चौरानवे में रणथंभौर में। इनके पिता का नाम है पृथ्वीराज चौहान तृतीय। 1226 ईस्वी में इल्तुतमिश, कुतुबुद्दीन एवं कुतुबुद्दीन के बाद इल्तुतमिश आता है, तो वह रणथंभौर पर अधिकार कर लेता है और वह यहाँ पर यह शर्त रखता है, वही वाली शर्त पुरानी, कि रणथंभौर में रहने के लिए भी टैक्स देना होगा। ठीक है, तो गोविंदराज चौहान के बाद देखिए शासक वालड़ आते हैं, प्रहलादन आते हैं, वीर नारायण आते हैं। तो वीर नारायण जो है वो तो ये भी कहते हैं कि इल्तुतमिश ने क्या किया, धोखे से गोविंदराज चौहान को बुलाया दिल्ली और वहाँ उसकी हत्या भी करवा दी थी। ठीक है, तो यहाँ पर इसके बाद जो है प्रतापी शासक हुए हैं हमीर देव चौहान, जिनके बारे में अब हम पढ़ने वाले हैं। हमीर देव चौहान का समय है बारह सौ बयासी से तेरह सौ एक ईस्वी का। तो रणथंभौर के चौहानों में सर्वाधिक जो प्रतापी और अंतिम शासक जो हैं वह हमीर देव चौहान ही हैं और हमीर देव चौहान जो हैं वह हट के लिए भी जाने जाते हैं। ठीक है, तो इनके बारे में तो कहा गया है, एक लाइन है कि सिंह सवन सतपुरुष वचन कदलन फलत एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। तो इसका अर्थ जो है वह क्या होगा कि सिंह एक बार संतान को जन्म देता है, सज्जन लोग बात को एक ही बार कहते हैं, केला एक ही बार फलता है, स्त्री को एक ही बार तेल या उपटन लगाया जाता है, या उसका विवाह एक ही बार होता है, ऐसे ही राव हमीर का हट है, वह जो ठानते हैं उस पर दोबारा विचार नहीं करते हैं। ठीक है, तो इसका अर्थ ये होता है। तो ये मेवाड़ के शासक जिन्होंने अलाउद्दीन खिलजी जैसे जो सुल्तान था उसको तीन बार हराया था, यहाँ तक कि उसको एक बार तो इन्होंने कैद भी किया था। ठीक है, इसीलिए इनके नाम के आगे आज भी हटी शब्द जो है वह जोड़ा जाता है। तो हमीर देव चौहान जो है उन्होंने क्या किया था कि दिग्विजय की नीति अपनाई थी। इन्होंने सबसे पहले कोटीय जन यज्ञ करवाया था। जिस तरीके का अश्वमेघ यज्ञ होता है उसी तरीके का यज्ञ करवाया था कोटीय जन यज्ञ। इनके पिता का नाम है जैत्र सिंह, इनके दरबारी कवि हैं विजयादित्य और गुरु हैं राघव देव। और हमें इन प्रतापी राजा जो हमीर देव चौहान हैं इनके बारे में जानकारी कहाँ-कहाँ से मिलती है, जो कि एग्जाम के लिए बहुत महत्वपूर्ण है। इनके बारे में जानकारी हमें मिलती है हमीर महाकाव्य से और हमीर रासो से। हमीर का महाकाव्य जो कि नयन चंद सूरी द्वारा लिखित है और हमीर रासो ग्रंथ जो कि जोधराज ने लिखा है। ठीक है, सारंगधर के साथ मिलकर जोधराज ने लिखा है हमीर रासो। और अमीर खुसरो जो है उनका जो है ग्रंथ खजाइन उल फुतू, इसमें भी हमें हमीर देव चौहान के बारे में जानकारी मिलती है। और देखिए, हमने पढ़ा था पहले हमीर मद मर्दन जो कि जयसिंह सूरी द्वारा लिखित है, तो वह किसके बारे में था? वह मेवाड़ के जैत्र सिंह और इल्तुतमिश के बीच में जो युद्ध हुआ था उसके बारे में था, जिसमें जैत्र सिंह ने इल्तुतमिश का क्या किया था, गुरूर जो घमंड था उसको कुचल दिया था, तो वो उनके बारे में था। तो यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, हमीर मदमर्दन जो है वह हमीर देव चौहान से संबंधित नहीं है। हमीर महाकाव्य और हमीर रासो हमीर देव चौहान के बारे में जानकारी देता है। इनको उपाधि जो मिली थी वह है हटी हमीर, और यह उपाधि दी थी चंद्रशेखर ने। रणथंभौर के सबसे प्रतापी राजा कहे जाते हैं। हमीर देव चौहान का जो राज्यारोहण है वह बारह सौ बयासी ईस्वी में हुआ था। इन्होंने कोटीय जन यज्ञ करवाया था, तो मैंने आपको बताया जिस तरीके का अश्वमेध यज्ञ होता है। और इसके जो पुरोहित थे, कोटीय जन यज्ञ के जो पुरोहित थे वह थे विश्वरूपम। अब ये चीज जो है वो आप याद रखिएगा, ऐसे ही क्वेश्चन आपके एग्जाम में आते हैं। हमीर देव चौहान ने अपने पिता जैत्र सिंह के 32 साल के शासन की याद में 32 खंभों की छतरी बनवाई थी। हमीर ने जैसे ही गद्दी संभाली थी तो उस समय दिल्ली में तो अराजकता फैली हुई थी, तो इस वजह से हमीर के युद्ध जो है वह दिल्ली के जो सुल्तान हैं उनके साथ कई युद्ध होते हैं, जिसमें सत्रह युद्धों में से सोलह युद्ध जो है वो हमीर देव चौहान ने विजय किए थे।
इसके साथ ही देखिए इन्होंने भीमरस के राजा अर्जुन, धार के राजा भोज, चित्तौड़ के समर सिंह को भी पराजित किया था। अब यहाँ से क्वेश्चन कैसा बनता है कि हमीर देव चौहान के द्वारा कौन से शासक को पराजित नहीं किया गया? तो इन तीनों का नाम जो है वह एग्जाम में आ जाएगा और एक चौथा नाम जो है वह कोई और होगा। तो आपको इन तीनों के नाम याद रखना है कि भीम रमस, भीम रस के राजा अर्जुन, धार के राजा भोज और चित्तौड़ के समर सिंह। दिल्ली का सुल्तान जो है जलालुद्दीन इस समय शासन कर रहा था दिल्ली में हमीर देव चौहान के समय। तो समकालीन शासक कौन है, दिल्ली का सुल्तान कौन है? जलालुद्दीन, ठीक है। और इसके बाद अलाउद्दीन खिलजी जो है उनका सामना भी होगा हमीर देव चौहान से। तो याद रखिएगा कि हमीर देव चौहान के समय दिल्ली में जो सुल्तान है जलालुद्दीन खिलजी हैं और उसके बाद ही इसका भतीजा अलाउद्दीन खिलजी आएगा। और देखिए रणथंभौर पर इन्होंने जो है वह दो बार आक्रमण किया था। जलालुद्दीन खिलजी ने कितनी बार किया था? दो बार आक्रमण किया था। एक बार बारह सौ इक्यानवे में किया था और दूसरी बार बारह सौ बानवे में किया था। तो बारह सौ इक्यानवे में ये करता है आक्रमण तो यह जीत जाता है झाइन दुर्ग को। उसके बाद यह दोबारा से आक्रमण करता है तो यह हार कर वापस चला जाता है, ठीक है। अब देखिए ये क्या है, ये समझिए कि ये रणथंभौर दुर्ग है और ये झाइन दुर्ग है। तो रणथंभौर दुर्ग यदि किसी को जीतना है तो उसके लिए जरूरी होगा कि इस झाइन दुर्ग को जीते, क्योंकि रणथंभौर की कुंजी या चाबी जो है वह झाइन दुर्ग को कहा जाता है। इसको पार करने के बाद ही रणथंभौर दुर्ग को जीता जा सकता है। अब जलालुद्दीन जो है झाइन दुर्ग को तो विजित कर लेता है और अब उसको क्या करना था, रणथंभौर को जीतना था। तो यहाँ पर ग्यारह सौ, बारह सौ बानवे में आक्रमण करता है, लेकिन इतना आसान नहीं था इसको जीतना। यहाँ पर बैठे थे हमीर देव चौहान, तो वह हार कर दिल्ली वापस चला जाता है। और वह कहता क्या है, अब वह यह तो नहीं कहता है कि मैं हार कर वापस आ गया, वह कहता है कि रणथंभौर जैसे दस दुर्ग मेरे सैनिक के सिर के एक बाल की बराबरी भी नहीं कर सकता। वही बात हो गई कि जो लोमड़ी है वह कहती है कि अंगूर खट्टे हैं, ठीक है। इस आक्रमण में हमीर देव का गुरदास सैनी जो है वह मारा जाता है। दिल्ली पहुंचते ही अलाउद्दीन खिलजी अपने चाचा जलालुद्दीन की धोखे से हत्या कर देता है। अब अलाउद्दीन खिलजी जो कि एक महत्वाकांक्षी शासक है और वह दिल्ली का सुल्तान बनना चाहता था, तो उसके लिए वह क्या करता है, सबसे पहले अपने चाचा या अपने ससुर, जो कि ससुर भी थे और क्योंकि उसकी बेटी से अलाउद्दीन खिलजी का विवाह हुआ था, तो सबसे पहले उसको रास्ते से हटा देता है, मार देता है। अब देखिए कि रणथंभौर पर आक्रमण क्यों करेगा अलाउद्दीन खिलजी, तो उसका क्या कारण था। एक कारण ये था कि हमीर देव चौहान का दिल्ली सल्तनत को टैक्स ना देना। हमीर देव चौहान ने मना कर दिया था कि हम दिल्ली सल्तनत को कोई टैक्स नहीं देंगे। इससे पहले के शासक जो थे वो कमज़ोर शासक थे, तो वह टैक्स दिया करते थे और एक एक करके जो है दिल्ली के सुल्तानों ने उनको भी रास्ते से हटाया था। लेकिन यहाँ हमीर देव चौहान जो हटी हमीर हैं, उन्होंने इनकार कर दिया था कि हम कोई भी टैक्स वैक्स नहीं देंगे। और दूसरा कारण क्या था कि रणथंभौर पर वह आक्रमण करेगा। हमीर ने अलाउद्दीन खिलजी के जो मित्र मंगोली मोहम्मद शाह और केबू को क्या दे रखी थी, शरण दे रखी थी। और जब उसने कहा कि हमारे जो ये गद्दार जो हैं मोहम्मद शाह और केबू, इनको आप वापस कर दें, तो हमीर देव चौहान ने अपने शरणार्थियों को वापस देने से इनकार कर दिया था। तो यह भी एक कारण बना था। तो इस तरीके से अलाउद्दीन जो है वह रणथंभौर पर आक्रमण करना चाहता था। 1299 का आक्रमण। तो एक तरफ रणथंभौर के हमीर देव चौहान के सेनापति भीम सिंह होते हैं, धर्म सिंह होते हैं, वहीं दूसरी ओर दिल्ली के सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी के सेनापति उलूग खां और नुसरत खां होते हैं। तो इनके बीच में जो है वह लड़ाई होती है। तो यहाँ पर क्या होता है कि जो नुसरत खां है वह मारा जाता है और इनको लगता है भीम सिंह और धर्म सिंह को कि हमने जो है युद्ध जीत लिया है और यह अभियान सफल रहा, तो ये वापस जा रहे होते हैं। लेकिन फिर भी इनकी जो सेना होती है अलाउद्दीन खिलजी की, ये वापस जो है इन पर आक्रमण कर देती है, जिस वजह से भीम सिंह जो है वह वीर गति को प्राप्त हो जाते हैं। अब एग्जाम में पूछा गया था ये नुसरत खां जो है वह किस युद्ध में मारा जाता है, तो रणथंभौर में आक्रमण हुआ था वहां का या जालौर का। तो याद रखना है कि नुसरत खां जो है वो 1299 का जो आक्रमण हुआ था उसमें मारा जाता है। उसके बाद क्या होता है कि अभी अलाउद्दीन खिलजी जो है वह नहीं आता है आक्रमण करने, लेकिन 1301 ईस्वी का आक्रमण जो होता है वह अलाउद्दीन खिलजी क्या करता है, अब वह स्वयं आता है और सेनापति यहाँ पर उलूग खां के साथ। नुसरत खां तो मारा जाता है 1299 में ही, और यहाँ दूसरी ओर जो सेनानायक हैं वह है रणमल और रतिपाल। ठीक है, अब अलाउद्दीन खिलजी जो है क्या करता है, छल से रणथंभौर जीतने का प्रयास करता है, क्योंकि उसे पता था कि हमीर देव चौहान जो है इतने शक्तिशाली हैं कि बात जो है हमारी नहीं बनेगी। तो वो क्या करता है कि ये जो सेना नायक होते हैं रणमल और रतिपाल, इनको लालच देता है। ठीक है, और लालच देकर जो है किले में प्रवेश कर जाता है। तो यहाँ पर रणमल और रतिपाल जो है रणथंभौर में गद्दार कहलाते हैं।
रणमल और रतिपाल को अलाउद्दीन खिलजी लालच देकर अपनी ओर मिला लेता है और इसी विश्वासघात के कारण किले पर तुर्कों का अधिकार हो जाता है। वहीं पर हमीर देव चौहान की जो पत्नी है रंगा देवी और पुत्री है पदमला, तो इनके द्वारा पदम तालाब में कूदकर क्या किया जाता है, जौहर किया जाता है। 11 जुलाई 1301 ईस्वी की घटना है और रणथंभौर पर अलाउद्दीन का कब्जा हो जाता है और उलूग खां को यह दुर्ग जो है वह सौंप देता है। ठीक है, तो इस तरीके से हुआ यह रणथंभौर और राजपुताने का पहला साका 1301 ईस्वी का। आज भी देखिए जनमानस में हमीर के लिए एक दोहा प्रसिद्ध है, सिंह सवन सतपुरुष वचन कदली फले एक बार, तिरिया तेल हमीर हट चढ़े न दूजी बार। तो देखिए इस युद्ध में जो अमीर खुसरो हैं वह अलाउद्दीन की सेना के साथ था और अमीर खुसरो ने रणथंभौर जो विजय हुई थी इसके बाद क्या कहा था कि आज कुफ्र का गढ़ इस्लाम का घर हो गया। तो हमीर के साथ ही रणथंभौर चौहान के राज्य का समाप्त हो गया था। ठीक है, तो ये थी हमीर देव चौहान के बारे में आपका टॉपिक, तो इसको बहुत अच्छे से ही पढ़ना है। रणथंभौर दुर्ग में हमीर देव ने जो 32 खंभों की छतरी बनवाई थी उसे न्याय की छतरी भी कहते हैं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा।